कि यह वल्कम बैक मैं यूट्यूब चानल लवली गार्डम कैसे हैं आप आई हो बच्छे होंगे आज सुबह के बज रहे हैं साथ और मैं अपने टैरस पर हूँ और बारिश के मुझे से टैरस कापी खुपसूरत लग रहा है जो भी मेरे प्लांट है तो मैंने इनको और भी ज़्यादा खुपसूरत बनाने के लिए बहुत सारे काम किये हैं तो वह सारे काम मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ होग करती हूँ कि आपको भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और आप देख सकते हैं कि प्लांट में न्यू ग्रोथ न्यू सब चीजे नहीं हो रही हैं और साथ ही प्लांट की जो ग्रोथ है वो काफी तेजी से हो रहा है और यह वाला प्लांटर जब बनाया था तो आपके साथ सेयर तो किया ही था आप देख सकते हो यह कैसा हो गया है अगे और यह सब और इसको मैंने प्रून कर दिया था अभी मैं बताती हूँ कि मैंने प्लांट को खुबसूरत बनाने के लिए जो भी बन पड़ा है मैंने उसमें से क्या क्या किया है तो ये देखिए मेरा परपल हाट और कापे कुबसूरत लग रहा है मेरे पास परपल हाट के बहुत सारे प्लांट थे जो लोग मेरा वीडियो कंटीनू देखते हैं को पता ही है तो आज मैंने अपने परपल कल साम को मैं अपने परपल हाट और गुले धावदी की मैंने प्रूनिंग कर दी ये देखिए मैंने परपल हाट और गुले धावदी की प्रूनिंग कर दी जो बड़ी बड़ी ब्रांच थी और तेज हीट के वजए से उनके पत्तों का कलर एदम से डल हो गया था तो मैंने प्रूनिंग कर दी और जो चोटे-चोटे पप्स निकल रहे थे उनको मैंने छोड़ दिया है और अब इसी तरीके से जो नए पप्स निकलेंगे उनके कलर का और मेरे चंपा में बॉर्ड आ रही है देखिए किस कलर का इसमें फ्लावरिंग होता है तो कभी मैं आप से चंपा की कटिंग लगाना भी आपके साथ सेयर करूंगी क्योंकि इन दिनों में बहुत ही अच्छे से कटिंग भी लग जाएगी और यह वाला देखिए मेरा सब क कितना कलरफूल और कितना खुबसूरत इसमें फूल खिला है तो इसी तरीके के रंगीन प्लांट निकले इसलिए मैंने प्रून कर दिया था बहुत सारे जो मेरे पुराने हो गए थे उनको मैंने परपल हाट और जो मेरी गुले दावदी थी उसको प्रून कर दिया ताकि नीचे से अच्छे अच्छे और न्यू प्लांट निकले बेवी प्लांट और उन्हें मुझे जो गुले दावदी है उनको अब मैंने प्रून कर दिया तो अब यह नवंबर जिसमबर तक जाते जाते फ्लावरिंग प्या जाएंगे बर्ड आने लगेगी साथी साथ मेरे रायडर में प्लांट फिर से तक मर जाते हैं इसलिए मैंने बहुत अरे कटिंग लगा दी और यह कूब चल रही है और इनकी अच ningúnगए भी बहुत तेजी से हो रही क्योंकि बारिस हमारे हां दस दिन से लगातार हो रही है रुकती है फिर चालू हो जाती है और यह गेंदी की कटिंग तो मैंने कल ही आप से लगाना सेर किया था इसका वीडियो तो आप अपना तो आप मेरा चैनल पर जाके चेक कर सकते हो और पर तके शल्दा तो अजया रूख रिरी देुक्स निकालते रहते हैं फिर भी जो जो मेरे घमलें में घस हम अगी थी कसा मेका फिर साम को मैंने और उसको भी निकाला तो यह बीक काम किया मैंने तो यह बता देती हूँ ताकि आपको भी है कुछ तो मिली जाए आप भी यह सब काम करते रहें क्योंकि यह गासों का जमावडा लग जाएगा और यह देखिए मेरा वह वाला सकरकंध है जो कि स्वीट पटेटो वाइन जो कि मैंने खाने वाले स्वीट पटेटो से ग्रो किया है और मेरे एक जोरा प्लांट में बहुत सारे फ और यह तो बहुत तेज हीट थी तब भी इसमें फूल आ रहे थे और इसके मैंने बहुत सारी कटिंग लेकर लगाए हैं ताकि बहुत सारी प्लांट तैयार हो जाए और यह वाला मेरा प्लांटर आप देखी लगते हो इसको भी प्रूंड कर दिया था तो इसके जो चोटे पूल आ रहे हैं हाँ तो देखिए स्वीट प्लांटर देखे होंगी तो आपने देखा हुआ कि गुजय दावदी इसमें बहुत बढ़ी हो गई थी तो देखिए सब प्रूंड वगारा कर दिया है और यहां पर प्रूंड भी बहुत सारा था उसको भी प्रूंड कर दिया ताकि नए पॉपल हाट निकले जो कि काफी कुपसूरत होते हैं और यह मोस रोज आप देखे सकते हो कि किस तरह किसी यह नीचे इस तरह किसी लटक गया है अब जो भी गुलेदा होती कि नए प्लांट निकलेंगे छोटे वो काफी अच्छे होंगे हेल्दी होंगे क्योंक कि समर में पते बर्न हो गए थे तो वह पानी पढ़ने के वज़े से काले हो गए थे तो अच्छा नहीं लग रहा था देखने में और यह सारी किसारे मैंने जो खाली पॉट्स थे मेरे चुटे-चुटे उनको मैंने भड़ दिया है कुछ न कुछ लगा के तो यह मेरा देखे रंगूर कीपर है देखे इसका फूल कितना अब कलर फूल आने लगा है और फाइकस के एक बरायटी कितनी बढ़िया मैंने रंगूर कीपर को भी प्रून किया है क्योंकि इसमें पहले बहुत पहले से ही फूल आ रहे हैं और फूल के वज़े से फूल ज ज्यादर जरूरी था तो मैंने वस प्रोन कर दिया है इसकी ब्रांचे तो नीचे नीचे तक लटकी हुई है और यह मेरा चमेली का पौधा प्रोन किया था अब देखिए यहां से किती बढ़ी बढ़ी ब्रांचे सा रही है और कापी बसी कापी खुबसूरत प्लांट हो गया है यह कुछ खाली हो गया आप नीचे से देख रहे हैं छोटे बेबी प्लांट निकल रहे हैं और इसको भी प्रून कर दिया था इस में भी देखिए चोटे-चोटी बेबी बांट्स आ रहे हैं मोस रोज और इसमें भी गुले दाव दे थी यह मेरा अगेव और यह सारे के सारे प्लांटर और यह मेरा डेजर्ड रोज रगिस्तानी गुलाब कितना अच्छा इसका भी ग्रोथ हो रहा है फोली फोल है और इसमें पानी एकदम से नहीं रुकता है पानी नहीं रुके इसके लिए मैंने एक साइट से इसको थोड़ा सा नीचे से इट के टुकडे लगाकर उचा कर दिया है और ये मेरा खरबुजा एक खरबुजा पक गया उसको मैं खा ले और ये दूसरा है और ये मेरे सारे के सारे प्लांट कितने ज़्यादा खुबसूरत लग रहे हैं कितने ज़्यादा रंगीन हरे भरे जैसे कि इनकी जो ये कितने उदास थे पर इनकी सारी उदासी खतम हो गई क्योंकि भगवान जी ने इतना अच्छा बारिश कर दिया इनके लिए तो ये कापी खिल खिलाए से गए हैं ये मेरा हर सिंगार का पौधा ये देखिए ये मेरी हरती गिली चुकी है तो इसको मैं खड़ा कर देती हूँ और कुछ नकुछ घास तो उगी रहे हैं कंडीनियू कितना भी हटा लो तो ये देखिए कितना हरा भरा और कितना जदा अच्छा हो गया है बारिश की पानी के वज़े से तो बारिश का पानी तो समझ लेजी हर तरिकी के फेटिलाइजर वगेरा सबसे अच्छा होता है और य इस प्लास्टिक के बोरी में भी वही हाल था ये भी देखिए प्रून वगरा कर दिया मैंने तो इसी तरीके से मैंने कुछ काम किये ताकि जो मेरा अब ये गुली गावदी का पोदा है और ये परपल हाट है इनके जो नए प्लांट निकले वो काफी रंगीन हो जैसे इस क्योंकि समर की वज़े से ये सब बे धंगे बे रंग के हो गये थे तो होप करते हैं गाईस आपको हमारा ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगेगा आप भी ऐसा कुछ काम करिए अपने गार्डन में नेक्स वीडियो में फिर मिलेंगे तक तक लिए बाई है विए नाइस आप अभई हमारा ये बाई डिरा काम करिण है विस देयर हूजर क काम करी बाल भी और से बाल क्या हूजर ही अच्छा झालते हैं ये तक खाल सब कोद्दालीلة ये विए